ओम शान्ती, आधा कल्ब हम आत्माएं, जिस निस्वार्थ और सच्चे प्यार के लिए तरस्ते रहे, संगम पर ज्ञान का सागर, हमें अपनी एक भूंद देकर त्रिप्त कर देते हैं, त्रिप्त होना, अर्थार्थ, जीवन मुक्ती की प्राप्ती करना, तो आईए रिवाइस करते हैं, आज के 26 सप्टेंबर 2023 के महवाक्यों को, ज्यान की एक भूंद कौन सी है, अपने को आत्मा समझो और बाप को याद करो, किस पुर्शार्थ में अपनी और दूसरों की उन्नती समाई हुई है, याद में रहने के पुर्शार्थ में, आपस में दे अभिमान के जिस्मानी बातें छोड़, रुहानी बातें करने में, इजाफा किन को मिलेगा, बाप का शो करने वालों को, सब को शान्ती और सुख का मार्ग बताने वालों को, किसको क्या कहा जाता है, रचिता को बाप, बाप को ज्यानेश्वर, पतित पावन को ज्यान सागर, आत्माओं के बाप को ज्यान सागर, पतित पावन, क्या होने से क्या होता है? हम किन बातों को जानते हैं? प्रेक्टिस करो हम आत्मा हैं अजन कुछ न कुछ हिसाब किताब रहा हुआ है तब तो भोगना पड़ता है बहुत मेहनत लगती है सबसे जास्ती सर्विस कहा हो सकती है? देहली में अकबार द्वारा क्या इतला करनी है? श्रुबावा का बर्थ प्लेस भारत है सभी का उधार करने वाला एक ही बाप है बेहत के बाप से बेहत का वर्सा लेने का पुरुशार्थ करो सबसे बड़ा तीर्थ परमपिता-परमात्मा पतित-पावन का है क्रॉज्ट इब्राहिं बुद्ध आदी सभी पुनर जनम लेते-लेते अभी अनतिम जनम में हैं लोखिक बाप से जनम-जनमांतर वर्सा लेते आए अभी पारलोखिक बाप से वर्सा लो किसका धन सेफ रहेगा जो बाप के मददगार बनेंगे सत्युग में सोने के महल कौन बनाते हैं जो अभी पूरे दानी है सुख कहां कहां है शांती धाम ये थी आज की मुरली की विशेश बाते आज हम सारा दिन स्वयम पर अटेंशन देंगे कि देही अभीमानी रहने का अभ्यास करना है और साथ-साथ जिनसे भी सारा दिन मुलाकात करें उनसे केवल रुहानी बाते करें जिस्मानी वारतालाप में ना जाएं और हम बाबा के साथ मददकार बच्चे बाबा के साथ सर्विस पर उपस्थित हैं तो हमें भी बापसमान वास्टर दुख हरता सुख करता बनना है ओम शान्ति